आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ इस सवाल में हमें दिया गया है कि Velocity जो है किसी Particle की ठीक है वो ऐसे दी जा रही है A T प्लस B अपन C प्लस T बहुत बढ़िया अब बो लगए कि ABC की Dimension बता दो T टाइम में भी Velocity सेंटिमेंटर पर सेंटिमेंटर पर सेंटिमेंटर अच्छा देखो अगर Left Side में जो Result है वो Velocity है तो Right Side में भी Velocity जी एड या सब्ट्रेक्ट हो सकती है तो सबको पता है यानि कि अगर इदर Dimension L1 T माइनस 1 है तो A T की Dimension भी क्या बढ़िया A T की Dimension भी L1 T माइनस 1 के बराबर होनी चीए और B अपन C प्लस T के Dimension भी L1 T माइनस 1 के बराबर होनी चीए Clear है मेरी बात सभी लोग अब आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ेंगे तो हमें पता चला क्या पता चला भाई देखो चला कि A T जो है इसकी Dimension है L1 T माइनस 1 के बराबर T के Dimension तो T1 हो जाएगी ठीक है इदर हो गया L1 T माइनस 1 तो यह इदर जाके नीचे जाके T1 पॉस्टिव उपर जाके T1 नेकेटिव तो जाएगी A की पावर L1 T माइनस 2 हम मुझे B की Dimension निकालने के लिए मैं इसका सारा लूँगा B अपॉन C प्लस T की जो Dimension है वो L1 अब नीचे देखो टाइम में C एड़ हो रहा है तो C भी टाइम होना चाहिए यानिगी नीचे वाले की Dimension होगी T की पावर 1 तो यह T की पावर 1 इदर जाके अगर मल्टिप्लाई होगा तो यह कैंसल आउट हो जाके B की Dimension आ जाएगी L की पावर 1 खरता हूँ और C की Dimension तो पता ही मुझे बताया भी टाइम में एड़ हो रहा है तो C की Dimension आ जाएगी टाइम की पावर 1 Classics चे टुवल से लेके NEET IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज राउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीज़ें अपने डाउट्स 8444 चूपर